तो आज हम जो भी नेचर है उसके चार ऑर्डर हैं उनको हम समझेंगे, समझने का काम करेंगे। नेचर के जो चार ऑर्डर हैं बेसिकली उनको हमने 5 पैरामीटर पे समझना है, ठीक है। तो नेचर के जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं, नेचर में चार ऑर्डर हैं, material order, plant order, animal order and the human order. आज हम समझेंगे कि धर्म क्या है, ये चारों ऑर्डर है क्या है, उनकी धारणा क्या है, it means धर्म क्या है। हम बोलते हैं ना कि ये धर्मी है अधर्मी है, लेकिन आप उसका मीनिंग समझेंगे कि धर्म है क्या। एटलीस्ट धर्म को समझेंगे, चारों ऑर्डर को डिटेल में समझेंगे। ये ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें अपनी सही समझ पे काम करना है। सही समझ पे काम करना है तभी जो रियलिटी जैसी है, जब ऐसा उसको समझ जाएंगे तो अकॉर्डिंगली हमारा व्यवहार भी उसके अकॉर्डिंगली हो जाएगा, तो हमारा व्यवहार भी सही हो जाएगा। तो जो हमारा व्यवहार है वो हमारे विचार, हमारी समझ पे डिपेंड करता है। तो हमें अपनी समझ को इम्प्रूव करना है, जो जैसा है उसको वैसा समझना है, ठीक है। तो समझते हैं, पहला पैरामीटर हमारा धारण या फिर innateness, धर्म। धारण क्या किया हुआ है? तो मटेरियल ऑर्डर की हम बात करें, यानी जो फिजिकल ऑर्डर है उसके पास है एग्जिस्टेंस, अस्तित्व। ये जो चीज है वो अगर आप साइंस की बात करोगे तो आपकी साइंस में कंजर्वेशन ऑफ मास को रिप्रेजेंट करता है, यानी आप मास को ना तो क्रिएट कर सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय। मास केवल एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है। सिमिलरली जो आपकी फिजिकल ऑर्डर है, हवा पानी है, जो भी तत्व है, वो कभी भी नष्ट नहीं हो सकता, वो केवल अपना फॉर्म चेंज कर सकता है। सॉलिड लिक्विड में चेंज हो जाएगा, लिक्विड गैस में, गैस अगेन लिक्विड में, तो एक दूसरे के फॉर्म में चेंज हो सकते हैं, लेकिन जो मटेरियल ऑर्डर है उसका अस्तित्व हमेशा बना रहेगा। तो उसने अस्तित्व को धारण किया हुआ है। तो जो मटेरियल ऑर्डर है उसकी सच्चाई क्या है कि उसका अस्तित्व है, अस्तित्व उसके साथ हमेशा रहेगा, कभी भी उसका अस्तित्व खत्म नहीं हो सकता। अब आते हैं प्लांट ऑर्डर में। <clears throat> तो प्लांट ऑर्डर अगेन मैंने आपको क्या बताया था पहले, ये जो चार ऑर्डर हैं वो उनका आपस में एक रिलेशनशिप है। तो बेसिक है आपका मटेरियल ऑर्डर, मटेरियल ऑर्डर से सुपीरियर होता है आपका प्लांट ऑर्डर। जब मटेरियल ऑर्डर डेवलप करता है तब आपका डेवलप होता है प्लांट ऑर्डर। तो जो आपकी ऊपर के ऑर्डर है उनमें नीचे के ऑर्डर की क्वालिटीज अपने आप होंगी, क्योंकि उसी से वो डेवलप हुई हैं। तो अगर हम प्लांट ऑर्डर की बात करें तो उसके नीचे कौन सा ऑर्डर है? Material order. तो प्लांट ऑर्डर में मटेरियल ऑर्डर की सारी जो भी क्वालिटीज है, जो भी चीजें हैं, वो सारी रहेंगी। तो अगेन प्लांट ऑर्डर में अस्तित्व जो है वो रहेगा, जो मटेरियल ऑर्डर में है वो रहेगा। अब एडिशन में क्या आता है? तो प्लांट ऑर्डर में आपका आता है ग्रोथ। जो आपके प्लांट ऑर्डर होते हैं, अगर आप प्लांट्स को देखो तो आपका जो पहले पौधा होता है छोटा सा होता है, धीरे धीरे वो ग्रो करता है और जो भी आपका पौधा है, प्लांट है, वो ट्री के फॉर्म में आ जाता है। तो प्लांट ऑर्डर को हम देखें तो उसे धारण क्या किया हुआ है? अस्तित्व है, साथ में क्या है?
ग्रोथ है। आपका जो भी प्लांट है बाद में क्या हो जाएगा, आपका जो भी पेड़ है उसकी लाइफ खत्म हो जाएगी, तो अगेन वो डिकम्पोज हो जाएगा और अर्थ में डिकम्पोज होके अगेन अस्तित्व उसका बना हुआ है। प्लांट से जो आपका ट्री है वो अगेन चेंज हो गया किसमें, आपके सॉइल में। तो अस्तित्व बना हुआ है, हमेशा रहेगा, अस्तित्व रहेगा, साथ में ग्रोथ है। अब आगे समझते हैं हम कि एनिमल क्या है, एनिमल ऑर्डर और ह्यूमन ऑर्डर क्या है। पहले इसको समझते हैं। इसको समझने के लिए इक्वेशन है। ये जो आपका एनिमल ऑर्डर है बेसिकली है क्या, तो अगर हम एनिमल ऑर्डर की बात करें तो एनिमल ऑर्डर को हम बोलते हैं, एनिमल ऑर्डर क्या है, animal body plus eye. Animal की बॉडी है उसमें जब आई चैतन्य इकाई जब जुड़ती है तब आपका बनता है animal order. Similarly human body, human body में जब आई जुड़ता है तो क्या बनता है आपका ह्यूमन बीइंग। ये जो ह्यूमन बॉडी है और जो एनिमल बॉडी है, इनकी जो अगर हम क्रियाएं हैं इनको देखें तो इनकी जो क्रियाएं हैं वो प्लांट ऑर्डर से मैच करती हैं। It means जो ह्यूमन बॉडी है और जो एनिमल बॉडी है वो आती है आपके प्लांट ऑर्डर में। प्लांट ऑर्डर की क्रियाएं हैं उसमें तो प्लांट ऑर्डर में आती है। जैसे कि हमारा जो अगर हम अपने शरीर को देखें तो हमारे शरीर में भी अस्तित्व है, हम पांच तत्वों से बने हैं, अगेन हम डिकम्पोज हो जाके पांचों तत्व में विलीन हो जाते हैं। और अगर हम अपनी जीवन को देखें, अपने शरीर को देखें तो पहले बच्चे थे, फिर जवान हुए, फिर बूढ़े होते हैं, तो ग्रोथ भी होता है हमारी बॉडी में। तो हमारी जो बॉडी है वो प्लांट ऑर्डर की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उनको फॉलो करती है। तो जो ह्यूमन बॉडी है, जो एनिमल बॉडी है, वो प्लांट ऑर्डर है, और उसमें जब चैतन्य इकाई जुड़ती है तब ह्यूमन और एनिमल का निर्माण होता है। अब दोनों में बॉडी प्लांट ऑर्डर है और दोनों में चैतन्य इकाई है, फिर अब अंतर क्या है? अंतर एनिमल ऑर्डर में और ह्यूमन ऑर्डर में अंतर क्या है? तो अंतर यह है कि जो एनिमल ऑर्डर का जो आई है वो अंडर डेवलप्ड है और जो ह्यूमन ऑर्डर का आई है वो मोर डेवलप्ड है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमारा जो चैतन्य इकाई है, जो ह्यूमन ऑर्डर है, उसकी चैतन्य इकाई में ज्ञान के लिए एक उत्सुकता है, ज्ञान के लिए एक चाह है। एनिमल ऑर्डर में ऐसा नहीं है। एनिमल ऑर्डर का जो आई है, जो चैतन्य इकाई है, वो इंफीरियर है। क्यों इंफीरियर क्यों है? अगर आप रिमेम्बर करें, मैंने आपको जो पहले बताया था, इस पेज को हम टर्न करते हैं, ये चार्ट आपको याद होगा जिसमें हमने पहले समझा था animal consciousness and human consciousness. अभी मैंने आपको डिस्कस किया जो आपका एनिमल ऑर्डर है उसका आई डेवलप नहीं है, यानी बॉडी है लेकिन उसकी जो आई है उसको ज्ञान नहीं है।
हमारी जो एनिमल जो है उसको अपनी बॉडी का ज्ञान है, बॉडी की रिक्वायरमेंट क्या है, सुविधाएं हैं। तो अगर केवल अपनी बॉडी को बनाए रखने के लिए सुविधाओं में अटके पड़े हैं और अगर हम संबंध को नहीं देख पा रहे हैं तो हम पशु समान है। ये हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। तो हम एनिमल को देखें तो एनिमल के लिए केवल उसके जीवन को बनाए रखना उसके लिए एक मेन प्रायोरिटी रहती है। एनिमल संबंध को नहीं देख पाते हैं, अगर देख भी पाते हैं तो उनके संबंध का दायरा क्या होता है, बहुत स्मॉल होता है। अगर हम ह्यूमन को देखें तो ह्यूमन बीइंग में क्या है, मैंने आपको क्या बताया, बॉडी है और आई है। जो बॉडी की नीड है वो क्या है, आपकी सुविधाएं हैं। तो केवल सुविधाएं प्राप्त करने से हम ह्यूमन नहीं हो जाते हैं, सुविधाएं प्राप्त करने के बाद हम ह्यूमन बनते हैं। क्योंकि जब हमारी बेसिक नीड पूरी होती है सुविधाओं की, तब हम संबंध को पूरा करते हैं, और जो संबंध है वो हमारी चैतन्य इकाई की नीड है। जब हमारे संबंध का दायरा बढ़ता है, संबंध मेरा मेरे शरीर के साथ, मेरे परिवार के साथ, मेरे समाज के साथ, मेरी प्रकृति के साथ, समाज में, फिर एनिमल ऑर्डर के साथ, फिर बाकी के तीनों ऑर्डर के साथ मैं अपने संबंध को देख पाता हूं, समझ पाता हूं, निभा पाता हूं। ये सारी जो पोटेंशियल है वो केवल ह्यूमन आई में, ह्यूमन जो भी चैतन्य इकाई है उसमें पॉसिबल है। एनिमल चैतन्य इकाई में ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगेन, जब मैंने ये एनिमल कॉन्शियसनेस, हम ह्यूमन कॉन्शियसनेस, ये चैप्टर मैंने पढ़ाया था, तो कुछ बच्चों में डाउट था कि सर कुछ जो एनिमल है वो संबंध को देख पाते हैं, कि वे कुछ जो पेट एनिमल है वो अपने मालिक के साथ संबंध को देख पाते हैं। तब मैंने आपको बोला था इस क्वेश्चन का जवाब जब हम आगे पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि नीचे के ऑर्डर में ग्रो करने की एबिलिटी हमेशा होती है, तो एनिमल ऑर्डर का जो आई होता है जनरली वो अंडर डेवलप्ड होता है, उसमें संबंध का ज्ञान नहीं होता है। बट हम अपने, मैंने आपको पहले बताया, हम अपने वातावरण से अध्ययन के थ्रू हमेशा सीखते हैं। तो एनिमल ऑर्डर की आई में हमेशा सीखने की और डेवलप करने की पोटेंशियल होता है। तो कुछ एनिमल जब ह्यूमन के साथ रहते हैं तो वो संबंध वातावरण को मिलता है, उस वातावरण से अध्ययन करके वो एज ए ह्यूमन की तरफ ग्रो करते हैं, डेवलप करते हैं। तो ऊपर जाना नीचे जाना दोनों पॉसिबल है। कुछ ह्यूमन है जो एनिमल की तरह बिहेव कर सकते हैं, केवल सुविधाओं में अटके पड़े हैं, मैं और मेरा शरीर, ना तो परिवार से संबंध, ना समाज से संबंध, ना ही प्रकृति की किसी इकाई से संबंध देख पाते हैं। तो ऊपर नीचे जाना, चढ़ना उतरना लगा रहता है, ये पॉसिबल है, नेचर का ही लॉ है।
तो हमें डिसाइड करना है क्या हम ह्यूमन होके ह्यूमन की तरह बिहेवियर कर रहे हैं कि नहीं है। अगर ह्यूमन की तरह बिहेवियर कर रहे हैं तो मैं अपने संबंध को अपने शरीर के साथ साथ समाज, परिवार और प्रकृति के साथ देख पाता हूं और जो प्रकृति का जो रोल है, जो नियम है, म्यूचुअल फुलफिलमेंट, उसको कर पाता हूं। अगेन आते हैं आगे समझने के लिए, हम समझ रहे थे धारणा। तो अगर हम एनिमल ऑर्डर पे आते हैं तो अगेन मैंने आपको बताया जो ऊपर लेवल के जो ऑर्डर होते हैं उनमें लोअर लेवल की क्रियाएं जो है वो समाहित होती हैं। तो एनिमल ऑर्डर में एक तो बॉडी है और चेतन इकाई है। जो बॉडी है वो प्लांट ऑर्डर के समान है, तो उसमें प्लांट ऑर्डर की चीजें रहेंगी, तो क्या रहेगा? अस्तित्व और ग्रोथ। अब एनिमल ऑर्डर में क्या चीज ऐड हुई? आई। ये जो आई है, एनिमल ऑर्डर का जो आई है उसमें जीने की असीम चाह है, वो हमेशा जीना चाहता है। आप अगर पेड़ पौधों को देखें, आप किसी पेड़ को काटो तो पेड़ ना तो अपने आप को बचाने की कोशिश करेगा, ना ही उसका विरोध करेगा, क्योंकि उसमें कोई चेतन इकाई नहीं है। चेतन इकाई नहीं है तो उसमें जीने की कोई चाह नहीं है। आप पेड़ को काट दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसको। बट एनिमल के साथ ऐसा नहीं है। आप एनिमल की बॉडी को आप हार्म करने की कोशिश करो, वो आप अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि उसमें चेतन इकाई है और उस चेतन इकाई में जीने की एक असीम चाह है। वही ये असीम चाह जीने की चेतन इकाई एनिमल ऑर्डर को प्लांट ऑर्डर से सुपीरियर बनाती है। बट अगर हम एनिमल ऑर्डर को देखें, इस जीने की चाह की वजह से ही क्या करता है एनिमल को, आप एनिमल को डंडे मारो, वो अपने आप को शरीर मान के बैठा हुआ है, चेतन इकाई तो है बट उसका ज्ञान नहीं है। मैं क्या हूं, मेरी चेतन इकाई की क्रियाएं क्या है, ज्ञान क्या है, अनुभव क्या है, समझ क्या है, ऐसी कोई जिज्ञासा नहीं है। प्रकृति में क्या चल रहा है ऐसी कोई जिज्ञासा एनिमल में नहीं होती है, बट ह्यूमन में होती है। एनिमल ये नहीं सोचेगा कि भाई बारिश हो रही है तो क्यों हो रही है, कितनी हो रही है, सूरज क्यों चमकता है, ये प्रकृति में जब हो रहा है क्यों हो रहा है, ये अकाल पड़ा है तो क्यों पड़ा है, ये बाढ़ आई है तो क्यों आई है, वो नहीं सोचेगा। वो तो केवल अपने शरीर को बनाए रखने के लिए जो रिक्वायरमेंट है, खाना है तो खाएगा, नहीं है तो नहीं है। तो जीने के लिए बनाए, अपने जीवन को बनाए रखने के लिए कोशिश करता है। पर ह्यूमन में नहीं है। ह्यूमन में जिज्ञासा है, ज्ञान की चाह है, उसमें उत्सुकता है जानने की कि ऐसा हो रहा है कि तो क्यों हो रहा है। इसके आगे समझने के लिए अगर हम समझते हैं तो हम दो एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज करो एक जगह है, एक फील्ड में एक गेहूं का ढेर लगा हुआ है, वहां से गाय गुजर रही है, गाय जा रही है, उसको अगर भूख लगी है तो वो जो भी आपका अनाज का ढेर है उससे खाना खाएगी, उसके बाद जितना उसका पेट भर जाता है उसके बाद वो वहां से चली जाएगी। बट अब वहां पे एक आदमी आता है, आदमी अगर आएगा तो उसको अब वो क्या करेगा बताओ? क्या वो जो अनाज है उसमें पेट भरने लायक अनाज खा के वहां से चला जाएगा कि कुछ और करेगा?
आदमी सोचेगा अब इस जो अनाज है, जो ढेर है, अब इसको मैं कैसे स्टोरेज कर लूं, इसका मैं क्या प्रोसेस कर सकता हूं, इसको मैं कैसे बेच दूं जिससे मुझे पैसा मिले, मैं परिवार के लिए कुछ करूं, उससे समय देख पा रहा है और उसके अंदर जिज्ञासा है, केवल जीने की चाह नहीं है। सिमिलरली एग्जाम्पल अगर आप टाइगर का देखें तो टाइगर को जब भूख लगी है तो जब उसको भूख लगी है तभी वो शिकार करता है। जो भी आपका एनिमल हो, डियर हो, विल्डरबीस्ट हो, एक बार आपका टाइगर या फिर लॉयन, उसकी भूख मिट जाती है, उसके बाद वो आराम से बैठ जाता है। तो उसके आसपास चाहे कितने भी आपके डियर हो और विल्डरबीस्ट हो, जेबरा हो, जितने भी आपके एनिमल्स हैं वो उसके सामने से ले जाएंगे, बट उनको वो टच नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उनमें केवल जीने की चाह है, शरीर की आवश्यकता पूरी हो गई, खाना पूरा हो गया, उसके अलावा उनके लिए कुछ रिक्वायरमेंट नहीं है। बट ह्यूमन ऑर्डर के साथ ऐसा नहीं है। अगर आप ह्यूमन को देखें तो केवल जीना उसके जीवन का लक्ष्य नहीं है। ह्यूमन डेवलप होता है जब उसकी बेसिक फिजिकल नीड पूरी होती है। जब तक हमें अपने जीवन के लिए आवश्यक सुविधाएं नहीं मिलती हैं, हम सुविधाओं के बारे में सोचते हैं, कैसे मैं अपने लिए आवश्यक आवश्यक फूड, जो भी खाद्य सामग्री है, उसको एकत्र कर सकूं। बट हम यहां तक नहीं जुड़ते हैं। जब मुझे अपने जीवन के लिए आवश्यक सुविधाएं मिलती हैं, उसके बाद मैं सोचता हूं काफी सारी चीजें, संबंध के बारे में सोचता हूँ, संबंध को निभाते हैं, हमारे जीवन में बहुत सारी हमारी इच्छाएं हैं, एस्पिरेशन है, मुझे ये अचीव करना है, वो अचीव करना है। ये सब क्यों है हमारे साथ? ये सारी इच्छाएं, ये सारे विचार क्यों है? क्योंकि मानव हर समय सुखपूर्वक रहना चाहता है। मानव के लिए पॉसिबल नहीं है कि उसको आप केवल फूड दो और उससे वो संतुष्ट हो जाए। उसके लिए ज्ञान एक बहुत बड़ी आवश्यकता है। <coughs> एक एनिमल को आप भरपेट खाना, ह्यूमन को <coughs> आप भरपेट खाना दो और उसको आप एक कमरे में बंद करके रख दो, क्या सोचते हो संतुष्ट रहेगा वो? नहीं, क्योंकि उसके लिए पूरा नहीं है। ह्यूमन के अंदर कंटिन्यूअस हैप्पीनेस, और ये कंटिन्यूअस हैप्पीनेस कहां से आएगी? जब वो अपने संबंध को निभाएगा। तो संबंध को निभाने की चाह और निरंतर सुख की चाह हमेशा बनी हुई है। तो ह्यूमन के लिए डोमिनेटिंग है। आप जो फिजिकल नीड है वो हमारी आवश्यकताओं का एक छोटा सा पार्ट है, बट हमें खुद में जांचना है, क्या हम अपने आप को समझ पा रहे हैं, क्या ह्यूमन क्या है। तो हम जो ये जो हमारी जो आई की नीड है, क्या इसके लिए कुछ काम कर रहे हैं या केवल सुविधाओं में अटके पड़े? संबंध को निभा पा रहे हैं, निभाने की कुछ चाह है, इससे मिलने वाले सुख को हम देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे हैं, या फिर केवल सुविधाओं में अटके पड़े? ये हमें जांचने की जरूरत है। अब धर्म क्या है? धर्म ये है कि मैं मटेरियल ऑर्डर ने जो धारण किया है उसके अस्तित्व में अगर बाधा क्रिएट नहीं करता हूं तो मैं धर्मी हूं, अन्यथा मैं अधर्मी हूं। प्लांट ऑर्डर के ग्रोथ में मैं बाधा नहीं करता हूं तो मैं धर्मी हूं, अन्यथा मैं अधर्मी हूं।
एनिमल ऑर्डर के जीवन में अगर मैं बाधा क्रिएट नहीं करता हूं तो मैं धर्मी हूं, अन्यथा मैं अधर्मी हूं। किसी मानव के सुख में मैं बाधा नहीं क्रिएट करता हूं तो मैं धर्मी हूं, अन्यथा मैं अधर्मी हूं। तो हमें खुद में जांचना है क्या हम धर्मी या फिर अधर्मी है। क्या हम प्रकृति में जो हमारा मटेरियल ऑर्डर है उसको हम तबाह नहीं कर रहे हैं? हम पॉल्यूशन के थ्रू जो भी आपका सॉइल है, वाटर है, एयर है, इन सब के अस्तित्व में हम प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहे हैं। या फिर प्लांट ऑर्डर है, हम जो डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, जो प्लांट ऑर्डर का जो धारण किया हुआ है यानी उसका ग्रोथ, हम जो हमारा प्लांट ऑर्डर है उसकी ग्रोथ में हम बाधा तो नहीं कर रहे हैं। तो हम देखें क्या हम धर्मी है या फिर अधर्मी है। तो हम अगर जांच के देखेंगे तो हम अधर्मी हैं, हम अपने धर्म का पालन नहीं कर रहे हैं। हम जो अपने स्वार्थ के लिए एनिमल का, अपने पर्सनल लाभ के लिए एनिमल ऑर्डर को हम डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, मार रहे हैं, काट रहे हैं। तो हम जो कर रहे हैं वो सही है गलत है, हमें जांचना है। हम किसी जानवर की जीवन की चाह को छीन रहे हैं तो हम अधर्मी हैं। किसी भी ह्यूमन को अपने कर्तव्य, अपने व्यवहार से, अपने कार्य से, अपने वचनों से अगर हम उसको दुख पहुंचा रहे हैं तो हम अधर्मी हैं। तो यहां से आता है कि न्याय क्या है। तो मानव के साथ संबंध रखते हुए मुझे ये ध्यान रखना है कि मेरा सुख बना रहे और जिस मानव के साथ मैं संबंध निभा रहा हूं उसका भी सुख बना रहे। अगर मैं ऐसा कर पा रहा हूं तो मैं अपने धर्म का पालन कर रहा हूं, मैं अपने सुख को इंश्योर कर पा रहा हूं, साथ में अपने संबंधी के साथ संबंध देखते हुए उसके सुख को भी इंश्योर कर पा रहा हूं तो मैं धर्मी हूं, अन्यथा मैं अधर्मी हूं। तो यहाँ तो इस लेक्चर में आज हमने समझा है धर्म क्या है। आगे के लेक्चर में हम समझेंगे कि मानव है उसका स्वभाव क्या है। ठीक है, तो that is for the day.